स्टूडेंट, आज हम हिंदी का थर्ड चैप्टर रीड करेंगे, सात रंगों का गुलाम, गुलाब। राजा कृष्ण राय को फूलों से बहुत प्यार था। वह खुद बगीचों की देखरेख करते थे। जो मंत्री अनोखे फूलों की बीज और पौधे लाते थे, वह उन्हें इनाम भी देते थे। ठीक, एक कृष्ण राय राजा था, वो अपने मतलब फूलों से उसे बहुत प्यार था। इतना प्यार था कि वो खुद बगीचों की देखरेख करता था और जो भी आ, माली फूलों के बीज लेकर आता था जहाँ अनोखे बीज लाता था, उसे वो इनाम देता था। एक दिन वित्त मंत्री ने राजे कृष्ण देव को बताया, वन मंत्री ने राजे को बताया कि महाराज पास के बगीचे में सात रंगों वाला गुलाब का फूल खिला है। आप तक, अब आज तक इंद्रधनुष जैसे रंगों वाला फूल किसी ने नहीं देखा होगा। वन मंत्री बताता है कि पास में ही एक बगीचा है, उसमें जो फूल गुलाब का फूल है जिसे सात रंग सात रंगों वाला वो फूल है कि जो आज तक किसी ने भी ऐसा फूल नहीं देखा होगा। चलो, ये बात सुनकर राजा कहता है, चलो हम अभी चलकर देखते हैं इंद्रधनुष के रंगों वाला अनोखा गुलाब का फूल। फिर वन मंत्री बोलता है, महाराज पहले मैं उन बगीचों के माली से बात कर लेता हूँ, फिर हम सभी वहाँ चले जाएँगे। राजा उत्तर देता है, ठीक है। नेक्स्ट, तेनालीराम भी वहाँ थे। वह सोचने लग गए, लाल, गुलाबी, सफ़ेद और काले गुलाब भी देखे हैं, पर सात रंगों वाला इंद्रधनुष गुलाब का फूल। तेनालीराम था जो सोचने लग गया कि इतने तरह के गुलाब देखे हैं और ये कैसा गुलाब जहाँ पर सात रंगों वाले फूल है। अगले ही दिन सभी मंत्री और मंत्रियों के साथ राजा कृष्ण राय अनोखे इंद्रधनुष गुलाब को फूलों को देखने के लिए बगीचे में पहुँचे। आइए महाराज, बगीचे में आपका स्वागत है। जब वो वहाँ पहुँचे तो उन्होंने वहाँ माली ने उनका स्वागत किया और कहा, आइए महाराज, आपका स्वागत है। बगीचों के सात रंगों वाले इंद्रधनुष गुलाब के फूल को देखकर सभी चकित रह गए। जब उन्होंने देखा कि सात रंगों वाले फूल सच में है तो वो देखकर चकित रह गए, मतलब चौंक गए। कमाल का फूल है, वहाँ सचमुच वह अनोखा फूल है, मैंने ऐसा फूल कभी नहीं देखा। राजा कृष्ण राय कहते हैं कि ये कमाल का फूल है कि मैंने ऐसा फूल आज तक कभी नहीं देखा, कितना सुंदर और कितना अनोखा फूल है। आज हम यहाँ तक रीड करेंगे। ओके।